ये वाला वीडियो मैं सबके लिए नहीं बना रहा हूँ, ये मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो एक ऐसे प्रोफेशन में है जहाँ दिन में पाँच से आठ घंटे खड़े रहना पड़ता है या बैठना पड़ता है कंटिन्यूस बिना किसी ब्रेक के, जैसे traffic inspectors, IT sector and office goers, teachers and even housewives. क्योंकि कई बार घर में कंटिन्यूसली कोर्स होते हैं, खाने बनाने से लेके बच्चे हैंडलिंग तक, जहाँ पे खड़े रहना या बैठना पड़ता है और आराम नहीं मिल पाता। सो दोस्तों, आप में से जिनके मैंने नाम लिए और शायद जिनके नहीं भी लिए, अगर आपको पूरा दिन खड़े रहना या बैठने का काम है तो चांसेस है कि आपको varicose veins डेवलप हो जाए। स्टैटिस्टिक्स और एक्सपर्ट्स बताते हैं कि शायद पाँच साल के अंदर 33 टू 50% पॉपुलेशन को varicose veins का कोई ना कोई स्टेज हो सकता है, स्पेशली अर्ली स्टेजेस जैसे स्पाइडर veins या varicose veins. क्या होते हैं ये, हम इस पर कई वीडियो बना चुके हैं, आप आई बटन पे जाकर देख सकते हो। पर मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि देखिए, जब आप पूरा दिन खड़े रहते हो, आपका जो veins का काम है ब्लड को पैरों से हार्ट तक लेके जाना, वो बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि गुरुत्वाकर्षण ब्लड को नीचे खींचता है। साथ में आप वॉक नहीं कर रहे हो, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, तो ब्लड पंप भी नहीं हो रहा है। इस वजह से veins में जो वैल्व होते हैं, जो दरवाजे होते हैं, उन पर बहुत प्रेशर आता है और एक दिन वो टूट कर नीचे की तरफ खुल जाते हैं, जिसकी वजह से सारा ब्लड नीचे आता है। शुरुआत में स्पाइडर veins, varicose veins होता है, बढ़ बढ़ के धीरे धीरे वो स्किन चेंजेस में कन्वर्ट होता है और फाइनली घाव भी बनाने लगता है स्किन को डिस्ट्रॉय करके। ऑफकोर्स जिनको ये हो चुका है उनके लिए हम हज़ारों वीडियोस बना चुके हैं, आपने उस पर लाखों करोड़ों व्यूज़ दे दिए, बहुत प्यार दिया है। पर आज बात करेंगे उन लोगों के लिए जिन्हें अभी तक फुल ब्लोन वेरिकोज नहीं हुआ है, तो उन्हें क्या करना चाहिए इसे प्रिवेंट करने के लिए। हम फाइव lifestyle चेंजेस की बात कर चुके हैं, आप वो फॉलो कर सकते हो, जिसमें फर्स्ट है POSTURE. कोशिश कीजिए कि अपने जॉब या अपने आ, पूरे दिन के स्केड्यूल में ब्रेक्स लीजिए, बीच बीच में वॉक करें, बीच बीच में पैर दीवार पे रख दीजिए ऊंचा, या एटलीस्ट एक स्टूल पे रख दीजिए, ताकि ब्लड पूरा दिन ग्रेविटी से या गुरुत्वाकर्षण से नीचे ना बहते रहें। सेकंड, YOGA. अगर आप YOGA कर सकते हो बहुत हेल्प करेगा, हम डिटेल में एक YOGA वीडियो बना चुके हैं, साथ में walking भी बहुत हेल्प करेगा। थर्ड, आपको फुल ब्लोन compression stockings पहनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एटलीस्ट आप कंप्रेशन सॉक्स पहन सकते हो। ये सिंपल सॉक्स की तरह है पर उससे थोड़ा टाइट है, स्टॉकिंग्स जितना टाइट नहीं है। कॉटन और बहुत अच्छे माइक्रोफाइबर्स फैब्रिक्स में आता है जो बहुत ब्रीदेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं करते पसीने का या खुजली का। इससे बहुत फ़र्क पड़ जाएगा, आपको बहुत लाइट लगेगा और ये varicose veins का प्रोग्रेशन थम जाएगा बहुत हद तक। एंड फोर्थ, ओकेजनल MASSAGE. हफ्ते में एक बार टाइम निकाल कर आप MASSAGE कीजिए, उससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। प्रोग्रेशन अगर होना है तो नहीं होगा। तो ये सिंपल चार lifestyle चेंजेस हमने बताए जिससे varicose veins प्रोग्रेस नहीं होगा। compression सॉक्स के लिए हम डिटेल सिगवारिस वीडियो बना चुके हैं, आप वो वीडियो डिटेल में देख सकते हो। चलिए देखते हैं सिगवारिस india के एक प्रोडक्ट स्पेशलिस्ट पे और उनसे सुनते हैं कि ये सॉक्स कैसे पहननी है और कैसे बेनिफिट करती है।
हम लोगों की तो बात कर ली जो जिनको varicose veins हैं और वो कैसे अपने स्टॉकिंग्स आसानी से पहन सकते हैं, वो क्या टिप्स और ट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं। compression सॉक्स हैं जिनको हम सपोर्ट सॉक्स बोलते हैं, उसमें मेडिकल क्लास से कम कंप्रेशन होता है, तो पहनने में भी इजी होता है और वो आपके पैरों को माइल्ड कंप्रेशन पूरे दिन देते रहता है, तो आपका जो रिस्क है varicose veins आगे जाके डेवलप होने का वो बहुत कम हो जाता है। सो, ये स्टॉकिंग्स हमारे पास पैटर्न्स में भी है, फन पैटर्न्स में तो ऐसे नहीं लगेगा कि आप मेडिकल प्रोडक्ट पहन रहे हैं, और प्लेन कलर्स में भी है, तो आपके रेगुलर रोज के कपड़ों के साथ भी वो पूरा मर्ज हो जाता है।
सो, दोस्तों आई होप ये क्लिप ने बहुत हेल्प किया। ऑफ कोर्स जैसा उन्होंने बताया मेन बेनिफिट है कि बहुत सारे कलर्स और पैटर्न्स में है, तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये कंप्रेशन सॉक्स है, यही लगेगा कि नॉर्मल सॉक्स या लेगिंग्स पहनी हुई है। सो, इसी तरीके के हेल्थ केयर बहुत सारे प्रिवेंटिव वीडियोस हम बना रहे हैं, आप चैनल से जुड़े रहिए, बहुत बहुत बेनिफिट होने वाला है। इसलिए फॉलो, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।